नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। हम आ चुके हैं लाइव, जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाइए। शॉर्ट नोट्स की जो सीरीज चल रही है उसका लेक्चर नंबर आठ आज मैं पढ़ाने वाला हूं आपको, और आज का इम्पोर्टेंट वीडियो है। ये वीडियो इंडियन national movement में भी आप पढ़ेंगे और इसके अलावा आप इसे पॉलिटी के अंदर भी पढ़ेंगे। ठीक है, मैं बारीकी से आपको समझाऊंगा, छोटे लेवल पर समझाऊंगा, यहाँ पे आपको कोई डाउट नहीं रहेगा, ये मेरा आपसे वादा है। इस टॉपिक में न जाने बच्चे क्यों उलझ जाते हैं, लेकिन मैं आपसे वादा कर रहा हूँ उन्नीस सौ नौ का जो मार्ले-मिंटो रिफॉर्म या मार्ले-मिंटो सुधार अधिनियम है, इसको बहुत बारीकी से आपको समझा दूंगा। बस एक बार आप लाइव आ जाइए, उसके बाद इस क्लास को शुरू करते हैं। क्या मेरी आवाज़ बच्चों आप तक आ रही है? आज थोड़ा गला खराब है तो थोड़ा एडजस्ट कीजिएगा। चलिए शाबाश, लाइव हो चुके हैं बच्चे। आप सभी का स्वागत है SHRI education के इस प्लेटफॉर्म पर। बच्चों इंडियन national movement की सीरीज चल रही है, लेक्चर नंबर आठ है। इससे पहले आपने क्या पढ़ा थोड़ा रिकॉल कर लीजिए। इससे पहले आपने क्या पढ़ा भैया? उन्नीस सौ सात में विभाजन हो चुका है। उन्नीस सौ सात में सूरत का अधिवेशन हुआ था और कांग्रेस का विभाजन हो गया है। सूरत में अधिवेशन रास बिहारी घोष की अध्यक्षता में हुआ था। यहाँ नरम दल और गरम दल, नरम दल और गरम दल का विभाजन हो गया है। विभाजन तो हो गया, अंग्रेजों को मौका मिल गया कि गरम दल के जो नेता हैं, गरम दल के जो सदस्य हैं, जो अंग्रेजों की आंखों में चुभ रहे हैं, इनको एक एक करके हटाना शुरू कर दिया, इनको एक एक करके अपने रास्ते से हटाना शुरू कर दिया। अब बचे नरम दल और मुस्लिम लीग। नरम दल और मुस्लिम लीग को इन्होंने खुश करने के लिए उन्नीस सौ नौ में कुछ ऐसे प्रावधान ले आए जो ये बर, बरसों से डिमांड कर रहे थे। मुस्लिम लीग डिमांड कर रही थी, उन्नीस सौ छह में डिमांड उसने किया था कि भैया हमें सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम चाहिए, तो वो इनकी बात यहाँ मान ली जाएगी, ठीक है। और कांग्रेस वाले कह रहे थे कि जो विधान परिषद है उसमें सदस्यों की संख्या बढ़ाई जाए, इंडियन ज़्यादा से ज़्यादा लिए जाएं, वो भी इनकी डिमांड मान ली गई थी। हालांकि पूरी तरीके से ना कांग्रेस खुश थी ना मुस्लिम लीग, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो इससे संतुष्ट थे। तो उन्नीस सौ नौ का जो मार्ले-मिंटो सुधार है, इसे मार्ले-मिंटो सुधार अधिनियम क्यों कहते हैं, पहले ये समझिए बच्चों। ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में पास हुआ था, ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में पास हुआ था, लेकिन एक रिपोर्ट भेजी गई थी मार्ले और मिंटो के द्वारा, उसी पर चर्चा हुई थी और उसी के अकॉर्डिंग एक कानून बना था भारत परिषद अधिनियम, और इसी को मार्ले-मिंटो रिफॉर्म एक्ट भी कहते हैं। उस समय लॉर्ड मिंटो बच्चों भारत के वायसराय थे और भारत सचिव जॉन मार्ले थे। जॉन मार्ले भारत सचिव थे। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। सर ये दवाई वाला पानी है, सर दवाई वाला पानी गर्म, ये गर्म पानी है दवाई वाला।
हाँ जुकाम है ना, हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, तो चलिए ठीक है। तो आपको समझ में आ गया, मैं साइलेंट नहीं किया था क्या? ओहो चलिए। तो भारत के वायसराय थे लॉर्ड मिंटो, भारत के जो वायसराय थे लॉर्ड मिंटो, भारत सचिव जॉन मार्ले, भारत सचिव जॉन मार्ले। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है, सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है। देखते हैं कितने बच्चे लाइव हो चुके हैं। बच्चों अगर लाइव हो तो कमेंट तो कर दो, कमेंट कर दीजिए बच्चों। मेरे पास कमेंट क्यों नहीं आ रहा? अरे वेरी गुड, शाबाश शाबाश। रवि कुमार शर्मा कह रहे हैं पी डी एफ कहाँ मिलेगी, पी डी एफ कहाँ मिलेगी? राम हेलो, धर्म वॉइस कह रहे हैं पी डी एफ कहाँ मिलेगी? बच्चों इसके P D F Shri education application पर अवेलेबल है। प्रिंस जी ने बिल्कुल सही कहा, प्रिंस जी ने बिल्कुल सही कहा। हालांकि आगे मैं बताने ही वाला था आपको, इसके जो पी डी एफ हैं आपको SHRI education एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे, ठीक है। कंप्लीट जी एस के जो class notes हैं वो SHRI education एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, या आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आप इसके पी डी एफ और इसके हार्ड कॉपी अपने घर पे पार्सल भी मंगवा सकते हैं। ऐसे हार्ड कॉपी आप अपने घर पे पार्सल भी मंगवा सकते हैं। बहुत बेहतरीन तैयारी आपकी हो जाएगी। नंबर आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो चलिए पहले टॉपिक को पढ़ते हैं। आप सभी का स्वागत है बच्चों, धन्यवाद आप सभी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। तो बच्चों सबसे पहले आपको क्या ये समझ में आ गया, सबसे पहले क्या समझ में आ गया कि इस समय भारत के वायसराय लॉर्ड मिंटो, भारत सचिव जॉन मार्ले, ये याद रखिए। इसके बाद जो सबसे पहले हेडिंग है, बारीकी समझेंगे एक एक चीज। उन्नीस सौ नौ का अधिनियम लाने का क्या कारण था, अधिनियम लाने का क्या कारण था, भारत में उस समय क्या सिचुएशन थी, भारत में उस समय क्या सिचुएशन थी कि उन्नीस सौ नौ का ये प्रावधान करना पड़ा और उसमें जो भी बातें हैं वो ऐसी ऐसी बातें क्यों है वो समझने का प्रयास करेंगे। इससे पहले भी भारत परिषद अधिनियम आया था अठारह सौ बानवे में, कांग्रेस उससे असंतुष्ट थी, कांग्रेस उससे संतुष्ट नहीं थी। और इसके अलावा जो भारत के लोग थे वो शिक्षित होते जा रहे थे दिन प्रतिदिन, वो जागरूक होते जा रहे थे, उनके उनके अंदर आक्रोश था, उन्हें लग रहा था कि अंग्रेज हमारा शोषण कर रहे हैं, तो उनको भी संतुष्ट करना था, तो ये भी कानून लाना जरूरी था। और इसके अलावा बंगाल विभाजन हुआ था, इतना विरोध में खड़े हो गए थे अंग्रेजों के, हमने बंग भंग स्वदेशी बहिष्कार आंदोलन चलाया, तो लोग जनता भड़की हुई थी, उनको संतुष्ट करने के लिए कहीं बगावत ना हो जाए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तरह, ये कानून लाना पड़ा। उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग का भी गठन हो गया, मुस्लिम लीग भी डिमांड कर रही थी अपनी अपनी, तो उनकी भी डिमांड मानने के लिए कोई ना कोई कानून पास करना पड़ा, ये भी एक कारण है। इसके अलावा सूरत विभाजन हो गया, सूरत विभाजन हो गया, इनको बहुत अच्छा मौका अंग्रेजों को मिल गया, बड़े बड़े नेताओं को उन्होंने अपने रास्ते से हटा दिया, जैसे छह साल के लिए मांडले जेल भेज दिया गया, बर्मा के अंदर मांडले जेल है, बाल गंगाधर तिलक को वहां भेज दिया गया। और आपके विपिन चंद्रपाल, अरविंद घोष, इनको इतना टॉर्चर किया गया कि इन्होंने संन्यास ले लिया। लाला लाजपत राय अमेरिका चले गए। तो बड़े बड़े जो लीडर है वो रास्ते से हट गए। अब बचे कौन? नरम दल के नेता और मुस्लिम लीग। इनको खुश करने के लिए ये कानून लाया गया, इनको खुश करने के लिए ये कानून लाया गया। तो आपको समझ में आ रहा कारण क्या है, आपको समझ में आ रहा बच्चों कारण क्या है। इस अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं क्या है? ये जो अधिनियम है इसकी बहुत महत्वपूर्ण जो विशेषताएं हैं ये क्या है? इस कहने का भाव यह है कि इस अधिनियम में क्या क्या प्रावधान किए गए। सबसे पहले मुसलमानों के लिए पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम लाया गया, पृथक निर्वाचक प्रणाली लाई गई। अब ये सिस्टम क्या था? ये सिस्टम ये था कि ऐसे क्षेत्र जो मुसलमानों के लिए रिजर्व है वहां पर इलेक्शन में कैंडिडेट के रूप में मुसलमान ही खड़े होंगे, लेकिन इनको वोट करने का अधिकार भी उस क्षेत्र की जो मुस्लिम पॉपुलेशन है, मुस्लिम जनता है, वही वोट करेगी। बाकी दूसरे समुदाय के लोग इसमें वोट नहीं कर सकते हैं, दूसरे समुदाय के लोग इसमें वोट नहीं कर सकते हैं। ये सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम था, सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम। भारत में सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम नहीं है, ठीक है, याद रखिए। आरक्षण है, लेकिन क्या जैसे मान लीजिए O B C S C S T आरक्षण जो गांव प्रधान में होता है, प्रधान में मान लीजिए आपके गांव में एस सी सीट रिजर्व है, तो क्या वहां पे जो कैंडिडेट होंगे वो एस सी खड़े होंगे? जी हाँ, एस सी खड़े होंगे। लेकिन वोट करने का अधिकार क्या एस सी वर्ग के लोगों को होगा? नहीं, सभी लोगों को एक समान अधिकार होगा जिनके वोटर I D card बने हुए हैं, जिनके वोटर I D card बने हुए हैं। समझ में आ गया बच्चों? तो याद रखिए। इसके अलावा बहुत महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूं, इसमें बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है, बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है। आज आपका कंफ्यूजन मैं दूर कर दूंगा। जो केंद्रीय विधान परिषद है, मतलब केंद्र में जो कानून बनाने वाला सिस्टम है, जैसे हमारी संसद है, केंद्रीय विधान परिषद का विस्तार किया गया। अब इसमें बोला गया कि केंद्रीय विधान परिषद के अंदर जो एडिशनल मेंबर होंगे, अतिरिक्त सदस्य होंगे, वो सोलह से साठ हो जाएंगे। मतलब मिनिमम सोलह रह सकते हैं और मैक्सिमम साठ तक इनकी संख्या रह सकती है। ये कानून ब्रिटेन से बनकर आया है, उसमें ये लिखा हुआ है कि भैया जो केंद्रीय विधान परिषद में एडिशनल मेंबर हैं इसकी संख्या या तो आप सोलह कीजिए या सत्रह कीजिए, मतलब साठ तक कुछ भी कर लीजिए। अब ये किसके ऊपर डिपेंड था? ये वायसराय के ऊपर डिपेंड था, इनको ये डिसीजन लेना था। तो वायसराय ने क्या चूज किया? साठ चूज किया था। तो क्या चूज किया गया था? साठ चूज किया गया था कि अतिरिक्त एडिशनल जो मेंबर होंगे इनकी संख्या साठ होगी। जबकि इस कानून में हमें ऑप्शन दिया गया है सोलह या साठ के बीच में कुछ कर लीजिए, ये तो मिनिमम सोलह या तो मैक्सिमम साठ। तो हमने क्या चुना, अंग्रेजों ने क्या चुना? साठ एडिशनल मेंबर चुने।
अब समझने का प्रयास कीजिए, ब्रिटिश सरकार सबसे पहले जो ब्रिटिश हुकूमत थी रूल कैसे कर रही है। जैसे हमारी आज कैबिनेट है, प्रधानमंत्री और कैबिनेट उनके है, और संसद है, कानून बनाने वाला सिस्टम है। वैसे ही समझने का प्रयास कीजिए कि ब्रिटिश सरकार एक तो केंद्र सरकार थी जिसमें वायसराय और उसकी कार्यकारिणी थी, एग्जीक्यूटिव काउंसिल, जैसे प्रधानमंत्री और कैबिनेट, और इसके अलावा एक था कानून बनाने वाला सिस्टम जिसे केंद्रीय विधान परिषद कहा जाता था, केंद्रीय विधान परिषद कहा जाता था। इस केंद्रीय विधान परिषद का स्वरूप कैसा होता था वो समझिए एक बार, देखते हैं कौन सा बच्चा समझ पाता है। केंद्रीय विधान परिषद के अंदर दो प्रकार का सिस्टम था। एक तो था बच्चों एडिशनल मेंबर, एक तो थे एडिशनल मेंबर, ठीक है, और दूसरा कौन था सर जी? दूसरा बच्चों यही लोग थे, वायसराय और इनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के लोग इसके पदेन सदस्य थे, पदेन सदस्य थे। तो केंद्रीय विधान परिषद में, केंद्रीय विधान परिषद में पूछा जाएगा एडिशनल मेंबर तो साठ है, लेकिन जो ये छह प्लस सात कार्यकारिणी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में छह लोग हैं, वायसराय खुद मिला के सात, ये पदेन सदस्य हुआ करते थे इस केंद्रीय विधान परिषद में। आप आज से जोड़कर देखिए, लोकसभा राज्यसभा हमारी संसद है, क्या जो प्रधानमंत्री हैं और उसके कैबिनेट हैं, जो कानून बनाने वाला सिस्टम है, क्या ये संसद के सदस्य नहीं होते हैं? संसद के भी तो सदस्य होते हैं ना। तो वही चीज है यहाँ पर, वही चीज है। तो केंद्रीय विधान परिषद, केंद्र में जो कानून बनाने वाला सिस्टम था, उस कानून बनाने वाले सिस्टम में उस सभा में कौन कौन थे? साठ तो एडिशनल मेंबर थे। ये मेंबर किस प्रकार से कहां कहां से चुन के आते वो भी बताऊंगा, पहले यहां समझिए। साठ एडिशनल मेंबर थे और सात जो थे ये पदेन सदस्य थे, ये भी इस केंद्रीय विधान परिषद का हिस्सा हुआ करते थे, हिस्सा हुआ करते थे। अब कमेंट करके बताइए डाउट क्लियर हुआ कि नहीं? कल भी क्लास होगी? जी हाँ, रोज क्लास होगी, रोज ग्यारह बजे। शॉर्ट नोट्स जो सीरीज चल रही है इंडियन national movement की, नाम का ही है, नाम का ही शॉर्ट नोट्स है। इसको पढ़ने के बाद कोई भी भारत का एग्जाम हो उसमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं बच्चों। जी मिस्टर उर्फ अभिषेक जी, रोज क्लास होगी, शाबाश। एक बार आप कमेंट करके बताइए क्या आपको इतनी बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आई कि केंद्रीय विधान परिषद का स्वरूप कैसा था? ऐसे ही राज्यों में भी सिस्टम था, ऐसे ही सिस्टम राज्यों में भी था। तो जो एडिशनल मेंबर हैं और जो ये वायसराय और एग्जीक्यूटिव, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ही इस केंद्रीय विधान परिषद में बैठता था। होप आपको समझ में आ गया। अब मैं आगे चल रहा हूं कि एडिशनल मेंबर जो साठ हैं, जो एडिशनल मेंबर साठ हैं, इनका क्या स्वरूप था वो मैं समझना समझाने का प्रयास करता हूं आपको। ये साठ लोग कहां से आए थे?
इन साठ लोगों में जो एडिशनल मेंबर है जिनकी संख्या साठ कर दी गई है, इससे कांग्रेस मुस्लिम लीग दोनों कहीं ना कहीं खुश हो गए हैं। लेकिन समझने का प्रयास कीजिए अंग्रेजों का खेल। इन साठ सदस्यों में अट्ठाईस तो सरकारी होंगे या ऑफिशियल होंगे, मतलब अट्ठाईस सदस्य जो ब्रिटिश हुकूमत का हिस्सा है, ब्रिटिश सरकार का हिस्सा है, चाहे वो आई सी एस अधिकारी हो, चाहे वो सेना में कोई अधिकारी हो, ऐसे लोगों को यहाँ चुना जाता था ये अट्ठाईस लोगों में। तो कहने का भाव यह है कि साठ एडिशनल मेंबर में अट्ठाईस तो सरकारी होते थे। इनको कौन चुनेगा, इनको नॉमिनेट कौन करेगा? वायसराय नॉमिनेट करेंगे। तो ये तो ब्रिटिश सरकार के ही पक्ष में होंगे। समझ में आया? ठीक है, आगे चलिए। इन साठ में से जो बत्तीस लोग हैं, बत्तीस ये गैर सरकारी होंगे, गैर सरकारी, इन्हीं में हमारे इंडियंस का नाम आएगा, इन्हीं में हमारे इंडियंस का नाम आएगा। बत्तीस गैर सरकारी होंगे, मतलब ये कोई सरकारी नौकरी नहीं कर रहे हैं, सरकार का हिस्सा नहीं है। अब इन बत्तीस में से पांच लोग तो वायसराय नॉमिनेट कर देंगे। ये पांच ज्यादातर इंडियन ही हैं, लेकिन वायसराय बताइए किसको नॉमिनेट करेगा? उसे ही नॉमिनेट करेगा जो सरकार के वफादार होंगे, सरकार के चाटुकार होंगे, उन्हीं को नॉमिनेट करेगा वायसराय। तो इन साठ में से बताइए अट्ठाईस और पांच बत्तीस, अट्ठाईस और पांच बत्तीस, ये किसके पक्ष में होंगे? वायसराय के पक्ष में होंगे। तो मेजोरिटी अभी भी वायसराय के अकॉर्डिंग ही है, ठीक है, सरकार का पक्ष रखने वालों की ही अभी मेजोरिटी है। और जो सत्ताईस लोग होंगे इनका निर्वाचन होगा। अब निर्वाचन भी किस प्रकार का होगा ये देखिए, निर्वाचन भी किस प्रकार का होगा। इन सत्ताईस में से सबसे पहले आप समझने का प्रयास कीजिए, इन सत्ताईस में से पांच तो मुसलमानों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम के तहत रिजर्व कर दी गई है, पांच सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम के तहत रिजर्व कर दी गई। छह जमींदारों के लिए रिजर्व है। यहाँ सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम सांप्रदायिक जो चुनाव प्रणाली है वो मुसलमानों के लिए लागू है। छह जमींदार होंगे रिजर्व है, दो व्यापारी होंगे ये भी रिजर्व है। अब इसके अलावा दो व्यापारी होंगे, इसके अलावा दो सदस्य चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स, मतलब बिजनेस वालों का ग्रुप था, उसमें से दो सदस्य होंगे, एक कलकत्ता के एक बॉम्बे का, एक chamber of commerce of Calcutta और एक chamber of commerce of Bombay presidency. यहां से एक एक सदस्य चुने जाएंगे, दो सदस्य। और इसके अलावा बारह सदस्य जो Bombay presidency, Bengal presidency, Madras presidency, north west front province जो प्रोविंसी है उत्तर पश्चिमी इलाके में, यहां से बारह सदस्य चुने जाएंगे, यहां से बारह सदस्य। तो ये पूरा डिटेल बता दिया। हालांकि इतना डिटेल आपसे पूछेगा नहीं, लेकिन समझने के लिए तो जरूरी है, समझना तो जरूरी है, ठीक है। अब आपको रटना नहीं पड़ेगा कुछ, अब मुझे पूरी उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा।
कल भी होगी। आपकी टाइमिंग क्या है? आ ग्यारह बजे बताया था बच्चों मैंने, ग्यारह बजे ये शॉर्ट नोट्स की क्लास डेली होती है, ज्वाइन जरूर कीजिए। अब इतना समझ में आ गया। अब केंद्रीय विधान परिषद आपको अच्छे समझ में आ गया, इसको साइड करते हैं। अब आइए केंद्र सरकार की जो काम करने, जो मेन काम करती है उनकी कैबिनेट, तो वायसराय है, उनकी एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, वायसराय है एक कार्यकारिणी परिषद है। पहले उस एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कोई भी अंग्रेज इंडियन नहीं था, कोई भी इंडियन नहीं था। पहली बार एक भारतीय को, पहली बार एक इंडियन को इसमें जगह मिली। उनका नाम है सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वो पहले भारतीय हैं जो इस जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में शामिल हुए। इन्हें विधि सदस्य के रूप में चुना गया, इन्हें विधि सदस्य के रूप में बच्चों चुना गया। इससे जो मुस्लिम लीग थी वो नाराज हो गई, इससे मुस्लिम लीग नाराज क्यों? मुस्लिम लीग ने तो उन्नीस सौ छह में स्पेशल डिमांड की हुई थी ना, स्पेशल लॉर्ड मिंटो से मिलने जब वो गए थे हमारे शिमला में, तो उनसे स्पेशल डिमांड की थी कि जो इसमें आपको एक मुसलमान को रखना है, इस एग्जीक्यूटिव काउंसिल में मुसलमान को रखना है। लेकिन उन्होंने एक भारतीय को रखा, वो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा एक हिंदू थे, इसलिए मुस्लिम लीग इस बात को लेकर नाराज हो गई। हालांकि जो दूसरे, इसके बाद इनके इनका कार्यकाल पूरा होने के बाद दूसरे जो आएंगे वो मुसलमान होंगे। आपको समझ आ गया। इसके अलावा भारत सचिव की एक परिषद हुआ करती थी। आप जानते हैं कि भारत सचिव एक पोस्ट है जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में बैठते हैं, ब्रिटिश सरकार का वो हिस्सा होते थे, कैबिनेट स्तर के मिनिस्टर होते थे, ब्रिटेन में रहकर काम करते थे इंडिया का, उन्हें भारत सचिव पोस्ट कहा जाता था। उनकी सहायता के लिए पंद्रह लोगों की एक टीम थी, पंद्रह लोगों की एक टीम थी जिसे क्या कहा जाता था? भारत परिषद, इंडियन काउंसिल, भारत परिषद। इन्हीं के नाम पर तो कानून बनकर आते थे, भारत परिषद अधिनियम। भारत परिषद पंद्रह लोग थे, पहले इसमें कोई भी इंडियन नहीं था, और इस उन्नीस सौ नौ के एक्ट के तहत पहली बार दो इंडियन को जोड़ा गया। केसी गुप्ता, कौन है? केसी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी। केसी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी, ये सभी वफादार हुआ करते थे अंग्रेजों के, इन्हीं को चुना गया। पहली बार ऐसा हुआ। अब जैसे केंद्र सरकार, केंद्रीय विधान परिषद में सदस्य संख्या बढ़ाई गई, वैसे प्रांतों में भी जो विधान परिषद थी उनकी संख्या बढ़ाई गई।
और इसके अलावा संख्या ही नहीं, विधान परिषद के सदस्य, विधान परिषद के जो सदस्य थे इनके अधिकारों में भी वृद्धि हुई, अधिकारों में भी वृद्धि हुई। अब समझने का प्रयास करते हैं कैसे अधिकारों में वृद्धि हुई। जैसे बजट पर अगर बहस हो रही है विधान परिषद में, तब इनके पास कौन से अधिकार हैं। जब ऐसे किसी मामले की बजट हो रही है जो जनता संबंधित है, आम साधारण जनता संबंधित जो मामले हैं, इन पर क्या इनको अधिकार है, वो हम कंपेयर करके चलेंगे। यहाँ बजट पर बहस करने का अधिकार मिल गया, बजट पर बहस करने का अधिकार मिल गया, मगर वोट करने का अधिकार अभी भी नहीं था, वोट करने का अधिकार नहीं था। बजट पर बहस कर सकते हैं, जब बजट पास हो जाएगा उसमें वोट नहीं कर सकते थे। ये मैं बात किसकी कर रहा हूं, ये जो गैर सरकारी सदस्य हैं उनकी मैं बात कर रहा हूं विधान परिषद में, जो ज्यादातर इंडियन है, ठीक है। इस पर वोट करने का अधिकार नहीं है। इसके अलावा जन साधारण संबंधित मामले, जनता संबंधित या लोक हित में संबंधित जो मामले हैं उनके लिए प्रस्ताव लाया जा सकता था, इन लोगों के द्वारा प्रस्ताव रखा जा सकता था, ठीक है। लेकिन प्रस्ताव लाने के पंद्रह दिन पहले सूचना देनी पड़ेगी, पंद्रह दिन पहले सूचना देनी पड़ेगी कि हाँ हम ये प्रस्ताव लाने वाले हैं कि मतलब इस क्षेत्र में कॉलेज बनेगा, इस क्षेत्र में हॉस्पिटल बनना चाहिए, ऐसे प्रस्ताव लाए जा सकते हैं। पंद्रह दिन पहले सूचना देनी पड़ेगी, ठीक है। मत देने का भी अधिकार था यहाँ, जन जनसाधारण मामलों संबंधित मत देने का भी अधिकार था, लेकिन बजट संबंधित मत देने का अधिकार नहीं था। यहाँ क्वेश्चन भी पूछे जा सकते थे, क्वेश्चन भी पूछे जा सकते थे, लेकिन पूरक प्रश्न पूछ सकते थे, अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछ सकते थे, क्रॉस क्वेश्चन नहीं कर सकते थे। मतलब क्या है इसका, मतलब क्या है इसका, इसका मतलब बच्चों ये है साफ साफ कि देखिए, किसी सरकारी सदस्य से आपने क्वेश्चन पूछ लिया कि आपने वहां पुल बनाना था, क्या पुल बना? तो उन्होंने कहा हाँ पुल बन गया। तो आप ऐसे पूछ सकते थे कि हाँ पुल बनने में कितना पैसा लगा, वो बता देंगे इतना। अब ऐसे क्वेश्चन नहीं कर सकते थे कि भैया वहां तो दो लाख लगना चाहिए था, तीन लाख कैसे लग गया, तो क्रॉस क्वेश्चन नहीं कर सकते थे, ऐसे क्रॉस क्वेश्चन करने का अधिकार नहीं था, ठीक है। पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार था, पूछ सकते हो कि अच्छा वहां लगा सर, उस उसको थोड़ा मजबूत करना था, क्या मजबूत किया आपने? उन्होंने कहा हाँ मजबूत कर लिया। ऐसे नहीं कह सकते थे कि नहीं वो तो मजबूत नहीं हुआ, आपने कैसे ऐसे कर दिया। तो मतलब आप समझ रहे हैं क्रॉस क्वेश्चन नहीं किया जा सकता था।
ठीक है। और इसके अलावा स्थानीय निकायों के लिए धन की मांग का अधिकार था। जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है, स्थानीय निकाय हैं, जिला बोर्ड हैं, नगर पालिकाएं हैं, उनके लिए सरकार से धन मांगने का अधिकार इनको यहाँ मिल गया। इसके अलावा बच्चों जो नए टैक्स हैं और उनमें जो संशोधन करने का प्रस्ताव भी इनके पास अधिकार था, ये प्रस्ताव ला सकते थे, ये प्रस्ताव ला सकते थे। लेकिन नोट कर लीजिएगा, वायसराय इन प्रस्तावों को माने या ना माने ये इसके ऊपर डिपेंड करता है, बाध्य नहीं था वायसराय। ठीक है, तो ये थी पूरी कहानी उन्नीस सौ नौ के एक्ट की बच्चों, ये थी पूरी कहानी उन्नीस सौ नौ के एक्ट की। अब मैं आपको बताता हूं इस पर क्या क्या कमेंट किए गए हमारे बड़ी बड़ी हस्तियों के द्वारा। महात्मा गांधी ने इसे कहा बच्चों कि उन्नीस सौ नौ का जो एक्ट है ना, इसने हमारा सर्वनाश कर दिया, इसने हमारा सर्वनाश कर दिया। किस बात को लेकर उन्होंने कहा? भैया जो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम था ना, हिंदू मुस्लिम में दरार करने वाली जो बात थी, इसी को लेकर इन्होंने ये कमेंट किया था। मिंटो ने क्या कहा था? मिंटो ने मार्ले को पत्र लिखा था। मिंटो ने, जो भारत का वायसराय था, इसने भारत के भारत सचिव को एक पत्र लिखा था, बोला था कि भैया देखिए ये जो एक्ट नहीं आ रहा, ये हम नाग के दांत बो रहे हैं, जिसका जो परिणाम होगा बहुत भयानक होगा। के एम मुंशी साहब ने कहा कि इस एक्ट ने बढ़ते हुए प्रजातंत्र को ही मार डाला, इस एक्ट ने बढ़ते हुए प्रजातंत्र को ही मार डाला। तो मेरे बच्चों ये था कंप्लीट आपका उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम। और इसके बाद दिल्ली में दरबार लगेगा, दिल्ली में भव्य दरबार लगेगा। देख रहे हैं कैसा दरबार लगाया गया था, इतना पैसा खर्च किया गया था, ब्रिटेन के राजा रानी आए थे, यहाँ स्वागत किया गया था। तो अगले वीडियो में देखेंगे बच्चों। ये class notes अगर आपको लेनी है तो आप तुरंत इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, seven triple eight double seven four two four five. ये class notes आपको SHRI education एप्लीकेशन पर भी अवेलेबल हैं, वहाँ पी डी एफ अवेलेबल है। अगर आपको घर पे मंगवाना है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट हमें कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप पे अपना एड्रेस और विद पिन कोड भेज दीजिए, एड्रेस भेज दीजिएगा, पिन कोड, तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। वीडियो लेक्चर पढ़ने के बाद इस क्लास नोट से रिवीजन कर लीजिए, यही तो है तैयारी करने का अच्छा तरीका, यही तो है तैयारी करने का अच्छा तरीका। तो कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके हमसे पूछ लीजिएगा। अगले वीडियो में हम दिल्ली दरबार कल नौ बजे आपसे मुलाकात करेंगे, तो हमसे जरूर मिलिएगा। और इसके अलावा जो बिहार के बच्चे हैं, बिहार शिक्षक भर्ती जो आई है, इतनी बड़ी वैकेंसी आई है, उसके लिए स्पेशल क्लासेस हम चला रहे हैं शाम आठ बजे से दस बजे तक। आठ से नौ रीजनिंग, नौ से दस जी के के जो सबसे सुपर डुपर हिट क्वेश्चंस हैं वो आपके सामने रखे जा रहे हैं। तो बच्चों हम आपसे मुलाकात करेंगे अगले एपिसोड में। लेकिन एक और इन्फॉर्मेशन मैं देना चाह रहा हूँ, कई बच्चे कह रहे थे कि भैया जी के का कोर्स चाहिए, जो बच्चे जी एस, ये देखिए आपकी स्क्रीन पर है, जो जी एस टारगेट बैच में ज्वाइन होना चाह रहे हैं, स्टेट पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं, उनको जी एस का टारगेट बैच उनके लिए लॉन्च कर दिया गया है। ये क्लासेस पंद्रह जून से होंगी, एप्लीकेशन पर ये क्लासेस पंद्रह जून से होंगी, उससे पहले आप इनरोल कर लीजिए। तैयारी विधिवत तरीके से कराई जाएगी, जीरो टू हीरो। इसका प्राइस तो उन्नीस सौ निन्यानवे है, लेकिन आप कॉल कर लीजिएगा, कोड इस्तेमाल कर लीजिएगा, आपको ये मात्र नौ सौ निन्यानवे में पड़ेगा। कोड क्या है, एप्लीकेशन पे कोड इस्तेमाल करेंगे Shri fifty, S H R I fifty, या आप कॉल कर लीजिएगा डायरेक्ट, आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। हम आपसे मुलाकात करेंगे बच्चों अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।